नमस्कार दोस्तों, ias prep academy की यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज है 7 अप्रैल 2020 और हम डिस्कस करने जा रहे हैं रोज की तरह आज का Daily 30। जो आज का Daily 30 प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम के अंतर्गत हम करंट अफेयर तो डिस्कस करेंगे ही। आज छह क्वेश्चन हम करंट अफेयर के लेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसमें कुछ क्वेश्चन कोविड पे हैं, कुछ क्वेश्चन पॉलिटी के हैं, कुछ क्वेश्चन साइंस टेक के हैं, मतलब हर सेगमेंट से क्वेश्चन है जो बन पाते हैं। फालतू के क्वेश्चन डिस्कस नहीं करते हैं। और जो आज का टॉपिक है वो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है national park and सेंचुरीज पे जो बनने वाले प्रश्न हैं। ये ऐसा टॉपिक है जो छोटी सी छोटी और बड़ी सी बड़ी परीक्षा में आपसे पूछा जाता है। इसको हम डिस्कस करेंगे और इसको डिस्कस करने के बाद में करंट अफेयर के क्वेश्चंस को हम देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं, लेते हैं पहला प्रश्न। कल का जो वीडियो था 6 अप्रैल का, आप लोगों ने उसको शेयर किया, अच्छा लगा मुझे, उसको लाइक किया। आज का भी लाइक का जो टारगेट है वो कम ना होने दीजिएगा, जिससे कि लोगों को लगे कि हाँ ये क्लास जो है वो इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लगता है तो लोगों को लगेगा, अगर आपको लगता है तो उसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक ग्रुप पे, या अपने उन सभी मित्रों को जो कोरोना में घर से पढ़ाई कर रहे हैं। पहला प्रश्न है, भारत में सबसे बड़ा बाघ संरक्षण स्थल कहाँ है? यहां पर जो बड़ा पूछा जा रहा है इसका मतलब पहले समझिए। इस बड़ा का मतलब पूछा जा रहा है कि सबसे ज्यादा एरिया किसका है, ठीक है, सबसे ज्यादा एरिया किसका है, जो बाघ संरक्षण स्थल है कौन सा है जिसका एरिया सबसे ज्यादा है। तो इसमें है नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, ये डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। इसका एरिया जो है वो तीन हजार दो सौ छियानवे दशमलव तीन एक वर्ग किलोमीटर है, जो एक बाघ संरक्षण क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, ये है कहां? ये भी इंपॉर्टेंट है, ये है आंध्र प्रदेश में, ये भी ध्यान रखिएगा। कहां पर है? आंध्र प्रदेश में। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए, क्योंकि इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सा ये जो वन्यजीव अभ्यारण्य है या बाघ संरक्षण स्थल है ये कहाँ है, तो ये आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। मध्य प्रदेश में यह स्थित है। पहला स्टेटमेंट यहां पर बिल्कुल सही है। कहां पर स्थित है? मध्य प्रदेश में। और यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। क्या दूसरा स्टेटमेंट सही है? नहीं, गलत है, क्योंकि ये सबसे बड़ा नहीं, ये स्मॉलेस्ट है, वहां का सबसे छोटा है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, केवल एक सही हो जाएगा। ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का जो डिंडोरी जिला है, कौन सा जिला? डिंडोरी, नोट करिए इसको, डिंडोरी जिले में स्थित है। और ये पौधों के जीवाश्म का राष्ट्रीय उद्यान है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में। एमपीपीसीएस का एग्जाम देंगे तो वहां पर ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसका सन भी। उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी स्थापना हुई और ये मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सुमेलित करने का, बाघ रिजर्व दिए हैं और राज्य आपको इसमें सुमेलित करना है। बताइए बांदीपुर कहां पर है? तो बांदीपुर है कर्नाटक में, ए का थ्री हो जाएगा। मानस, मानस है असम में, बी का वन। नामदफा, नामदफा है अरुणाचल प्रदेश में, सी का हो जाएगा टू, और सिमलीपाल उड़ीसा में है, डी का हो जाएगा फोर, यानी कि three one two four, three one two four, A option यहां पर करेक्ट हो जाएगा। इसी समय इसको नोट कर लीजिए, याद कर लीजिए, जैसे भी आप याद कर पाए, और मैप खोल के इसको देख जरूर लीजिए कि इसका लोकेशन कहां है, कैसे है। अगर ये प्रोग्राम सही रहता है, आप लोग इसमें जो व्यूज हैं उसको मेंटेन रखते हैं, लोगों को शेयर करते हैं, तो एक कार्यक्रम मेरे दिमाग में चल रहा है मैपिंग का, उसको मैं जल्द ही लॉन्च करूंगा और आप लोगों की पढ़ाई को और आसान बनाने की कोशिश करूंगा। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित कीजिए। इसमें देखिए जो आपसे पूछा जा रहा है वो देखिए इंपॉर्टेंट है, इसमें ये जानना सबसे बड़ी बात यह है कि क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाते हैं। यहां जो ये सुमेलित करने का प्रश्न है, इसको मैं अगर छोटा करूं तो ये सेट हो सकता है, वन मिनट, नहीं ये सेट इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये प्रिंट बड़ा किया गया है। तो इसका जो ये पूछा जा रहा है ये देखिए यूपी से रिलेटेड है, यूपी से भले रिलेटेड है लेकिन ये जो टॉपिक है वो वही है। पहला इसमें जो है यह है नवाबगंज पक्षी विहार, ये कहां पर है? नवाबगंज पक्षी विहार जो है ये उन्नाव में है। यहां पर देखिए ये दिया हुआ है, ये देखिए यहां पर उन्नाव, ये इधर जो आया है ये लेफ्ट साइड का इधर इंग्लिश का आ गया, इसको आप छोड़िए। तो नवाबगंज पक्षी विहार कहां पर है? उन्नाव में, तो ए का हो जाएगा टू, इधर मैं नोट कर ले रहा हूं। ओखला पक्षी विहार, ओखला पक्षी विहार कहां पर है? ये है गाजियाबाद में, गौतम बुद्ध नगर जिसे कहते हैं, वर्तमान में गौतम बुद्ध नगर नाम से जाना जाता है। तो बी का हो जाएगा थ्री। और समसपुर पक्षी विहार कहां पर है? यह है रायबरेली में, तो सी का हो जाएगा फोर। और पार्वती अरंगा पक्षी विहार यह है गोंडा में, गोंडा में एक पड़ता है जयप्रकाश नगर, है ना, आर्य नगर के पास में, वहीं जयप्रकाश नगर पड़ता है, तो वहीं पर है पार्वती अरंगा पक्षी विहार। तो ये डी का वन हो जाएगा, two three four one, two three four one. जो इंग्लिश मीडियम वाले लोग हैं वो लेफ्ट साइड में क्वेश्चन देख के समझ सकते हैं, बाकी तो इतना तो सबको समझ में आता है, चाहे हिंदी में बोला जाए चाहे अंग्रेजी में। Next question, first and second को यहां पर भी सुमेलित करना है। अभ्यारण्य और राज्य का यह प्रश्न है। गर्म पानी, नामदफा, पाखल और सरिस्का यहां पर दिया हुआ है। देखिए इन क्वेश्चंस को करने का ये तरीका होता है कि जो आपको पहले आते हैं उनको आप सेट कर लीजिए। मान लीजिए आपको पता है कि सरिस्का राजस्थान है, तो डी का फोर यहां पर लिख लीजिए और फिर देखिए तो डी का फोर दो में दिया है, और डी का फोर दो में जब दिया है तो आपको एक चीज और कोई क्लियर करनी पड़ेगी, ठीक है। पाखल जो है ये आंध्र प्रदेश में है, अगर आपको पता है तो ठीक है। नामदफा जो है ये अरुणाचल प्रदेश में है, अभी ऊपर भी आया था, तो ये क्या हो जाएगा? टू। और गर्म पानी कहां पर है? गर्म पानी है असम में, तो ये हो जाएगा थ्री। तो three two one four, three two one four, D यहां पर क्लियर हो गया। बार बार मैं कहता हूं कि जब आप पढ़ते रहेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप क्वेश्चन सही नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपको टेस्ट देना चाहिए, आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, ओल्ड ईयर के क्वेश्चन पेपर देखने चाहिए, तभी आप अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। कहीं से भी करिए, लेकिन ये चीज करते रहिए। हर रोज आप अपना एक प्रैक्टिस का टारगेट सेट करिए कि इतना प्रैक्टिस हमको करना ही है। अगर आप उतना नहीं कर पाते हैं तो आप उसको कोशिश करिए कि अगले दिन उससे ज्यादा करें, उतना कवर करें जिसने कि पूरा आपका जो पीछे का छूटा है वो कर सकें। टारगेट इतना बड़ा मत सेट करिए कि वो असंभव हो। कई बार हम शेड्यूल बनाते हैं, बहुत बड़ा टारगेट बना लेते हैं, लेकिन सेट जरूर करिए, कुछ अपना लिख के रखिए कि इतना हमको करना ही है। सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित करना है। नोकरेक, मानस, दिहांग, दिबांग, अगस्तमलाई। तो नोकरेक मेघालय, सबको पता है ये, अगर नहीं पता है तो याद कर लीजिए। मानस, मानस कहां पर है? मानस है असम में, असम है दो नंबर पे। और दिहांग दिबांग ये कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में, सी का है फोर। और अगस्तमलाई, अगस्तमलाई केरल में है वन। तो three two four one, three two four one, B option यहां पर करेक्ट हो जाएगा। ये जैव मंडल भंडार है या जैवमंडल रिजर्व है, इनको रिजर्व हिंदी में कहा जाता है, कभी-कभी ट्रांसलेशन करके इसको भंडार भी कह दिया जाता है, अंग्रेजी में रिजर्व कहा जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित करना है। यहां पर देखिए एक प्रश्न ये बन रहा है कि स्थापना किस वर्ष हुई, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और एक टाइप ऑफ क्वेश्चन ये भी है, किसकी स्थापना किस वर्ष हुई है, तो इसको भी सुमेलित आपको करना है। नीलगिरी की जो स्थापना है वो 1986 में हुई थी, ए का फोर। नंदा देवी की जो स्थापना है वो हुई थी 1988 में, तो बी का थ्री। और सुंदरबन की स्थापना है वो हुई थी उन्नीस सौ नवासी में, तो सी का टू। और बचा वन कंचनजंगा 2000 में इसकी स्थापना की गई थी। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक ये बी ऑप्शन पर दिया हुआ है, बी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिक दृष्टिकोण से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच एक अच्छा संपर्क होने के रूप में निम्नलिखित में से किसका महत्व अधिक है? देखिए ये कंसेप्ट बेस्ड प्रश्न है, अगर आप लोकेशन जानते हैं, लोकेशन आपका क्लियर है, तब आप इसको कर पाएंगे। पारिस्थितिक दृष्टिकोण से पूर्वी घाट और पश्चिमी घाटों के बीच में अच्छा संपर्क, यानी कि आप मैप में जब इसको देख पाएंगे तो ये कौन सा है जो महत्वपूर्ण है इस दृष्टिकोण से, यह है सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जिसको कहते हैं, याद आता होगा सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, A option यहां पर करेक्ट हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान स्थित है, कहां पर स्थित है? पूरे विश्व की बात हो रही है, केवल भारत की बात नहीं हो रही है। तो यह है क्यू, क्यू जो स्थान है वह है इंग्लैंड में। क्यू में यह रॉयल बॉटनिक गार्डन है जिसकी स्थापना सत्रह सौ उनसठ में हुई थी। सत्रह सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। क्यू में है, इसका नाम है रॉयल बॉटनिक गार्डन। 2003 में यूनेस्को विश्व विरासत स्थल इसको घोषित किया गया।
इनमें जो पौधों की संख्या है वो चालीस हजार से अधिक प्रजातियों के पौधे यहाँ पे पाए जाते हैं और ये विश्व का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान है। कहां पर है? इंग्लैंड में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है? यह भी कंसेप्ट का प्रश्न है। अगर उसकी लोकेशन आपको पता है तो आप इसको कर पाएंगे। और थोड़ा सा ज्योग्राफी का कंसेप्ट, जो विश्व के भूगोल का कंसेप्ट है, वो आपका क्लियर होगी, होगा, तब आप इसको कर पाएंगे। यहां पर देखिए एक दिया है Namdapha national park. Namdapha national park जो है वो स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा national park अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और इसकी जलवायु उष्णकटिबंधीय, उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती रहती है, क्योंकि इसके लिए दो तीन चीजें चाहिए। एक तो ऐसा क्षेत्र चाहिए जिसमें वर्षा हो, हमेशा वर्षा ना हो। दूसरा ऐसा क्षेत्र चाहिए जो पहाड़ी क्षेत्र हो, पठारी मतलब पहाड़ पे स्थित हो। तो ये सारी जो रिक्वायरमेंट है वो ये पूरी कर रहा है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत देखा जाए तो 50 संरक्षित जो क्षेत्र हैं वो उद्यान है वो प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आते हैं। इनमें जो तीन दिए हैं, कान्हा, रणथंभौर और कार्बेट, ये तीनों के तीनों आते हैं, यानी कि उपर्युक्त सभी आते हैं। डी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। कार्बेट जो है वो कहां पर है? कार्बेट है उत्तराखंड में। रणथंभौर कहां पर है? राजस्थान में है। और कान्हा कहां पर है? ये मध्य प्रदेश में है। तो ये आते हैं। 50 की जो ये लिस्ट है ये आपको पता होनी चाहिए। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इसका प्लेस, किस राज्य में है और या किस जिले में है। कहीं कहीं कोई कोई इंपॉर्टेंट होता है जो जिला भी पूछ लिया जाता है, तो इसकी लिस्ट आपको देखना है। बस वही मैं बार बार कहता हूं, अगर ये कार्यक्रम सही से चलता रहा तो आगे आपके लिए और कार्यक्रम बढ़ाए जाएंगे, तो ऐसी लिस्ट भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। अगला प्रश्न है, सरकार की बाघ परियोजना का उद्देश्य क्या है? बाघ परियोजना किस लिए चलाई गई थी? इसलिए चलाई गई थी कि भारतीय बाघों को समाप्त होने से बचाया जा सके, और ये सफल भी रही है क्योंकि बाघों की संख्या भारत में बढ़ती जा रही है। आज का प्रश्न है कि भारत में वर्तमान समय में जो बाघ की गणना हुई है, कितने बाघ हैं भारत में, यह आपको कमेंट करके बताना है। बाघों की संख्या आपको बताना है, उत्तर पूरा दिया कीजिए। तो आज का ये उत्तर आपको देना है। आप उत्तर भी देते रहें। उत्तर देने से क्या होता है, आप में कॉन्फिडेंस आता है, आप कहीं भी अपनी चीजों को प्रस्तुत करने के लिए तैयार हो पाते हैं। नहीं तो आपको डर लगा रहता है कि पता नहीं सही है या गलत है। तो आप ना आता हो तो सर्च करके बताइएगा। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? बाकी बात आई है तो इसकी हम तिथि भी देख लें कब मनाया जाता है। तो ये 29 जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 29 जुलाई को हर वर्ष अंतरराष्ट्रीय स्तर पर टाइगर दिवस मनाया जाता है, केवल भारत में नहीं पूरे विश्व में। बी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। 2010 में इसको सबसे पहले सेंट पीटर्सबर्ग बाघ सम्मेलन है जो हुआ था, वहीं पर इसको मनाए जाने का निर्णय लिया गया था। सबसे पहले तभी से मनाया जाना शुरू हुआ था।
अगला प्रश्न है, दो स्टेटमेंट है, जंगली गधों का अभ्यारण्य गुजरात राज्य के कच्छ रण में स्थित है। पहला स्टेटमेंट सही है और इसकी स्थापना ब्रिटिश काल में हुई थी। क्या दूसरा स्टेटमेंट सही है? दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। पहला तो सही है क्योंकि इसकी स्थापना 1972 में हुई थी और 1972 में तो भारत आजाद हो चुका था ना, 1947 में भारत आजाद हो चुका था, तो 1947 में भारत आजाद हो गया, बहत्तर में इसकी स्थापना हुई, तो ब्रिटिश काल में कैसे हो जाएगी? ये गलत हो जाएगा। तो केवल एक सही है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? सिमलीपाल असम, क्या ये सही है? नहीं, ये सही है नहीं है, क्योंकि सिमलीपाल कहां पर है? उड़ीसा में। नोकरेक मेघालय, ये सही है। दिहांग दिबांग सिक्किम, ये गलत है क्योंकि ये अरुणाचल प्रदेश में है। और अगस्त्यमलाई कर्नाटक, ये भी गलत है क्योंकि ये केरल में है। तो कौन सा सही है? बी सही है। सही पूछा जा रहा है। यही तरीका होना चाहिए क्वेश्चन करने का। आप पहले सही गलत अपना जो आता है उसको कट कर लीजिए, अपना निशान लगा लीजिए, फिर देखिए क्या पूछा रहा है, कौन सा युग्म सही है। अगर सही पूछा जा रहा है तो आप सही वाले को टिक कर दीजिए। बार बार मैं कहता हूं, प्रैक्टिस से ही आप परफेक्ट होंगे, बिना प्रैक्टिस के आप कुछ नहीं कर पाएंगे। कितना भी पढ़ लीजिए, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे और रोज नहीं पढ़ेंगे। जो लोग आराम कर रहे हैं, लॉकडाउन के चक्कर में केवल समय की बर्बादी कर रहे हैं, वो एक दो साल पीछे हो जाएंगे, क्योंकि एग्जाम जैसे ही स्थितियां सही होंगी अपने टाइम पर जरूर होगा। अगला प्रश्न, भारत के सभी जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र में से चार को यूएनईएससीओ, इसको पढ़ेंगे तो यूनेस्को द्वारा विश्व जालतंत्र में मान्यता दी गई है। जालतंत्र का मतलब यहां पर नेटवर्क है, वर्ल्ड नेटवर्क में मान्यता दी गई है। निम्नलिखित में से कौन सा उसमें शामिल नहीं है? तो इसमें मन्नार की खाड़ी, नंदा देवी, सुंदरवन है, कंचनजंगा इसमें शामिल नहीं है। भारत में जो 18 जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं, इनमें से 10 को यूनेस्को ने मान्यता दी है। इसमें नीलगिरी है, नंदा देवी है, सुंदरबन है, मन्नार की खाड़ी है, पचमढ़ी है, नोकरेक है, सिमलीपाल है, अचानक मार, अमरकंटक है, ग्रेट निकोबार है और अगस्तमलाई है। अब देखिए जो इसमें मान्यता प्राप्त है वही बार बार आपसे पूछे जाते हैं। तो ऐसी जब चीजें होती हैं तो उनको आपको इस रूप में पढ़ना चाहिए कि वो आपसे पूछी जाएंगी तो आप उसको कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। अगर नहीं कर पाएंगे तो आप फिर से उसको रिवाइज करिए। जब तक आपको ये तैयार ना हो जाए बार बार उसको पढ़ते रहिए। ये दस याद करना कोई मुश्किल काम नहीं है, इसीलिए बार बार मैं क्या कर रहा हूं, प्रैक्टिस करिए। अगला प्रश्न, सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित कीजिए। काजीरंगा, कुद्रेमुख, साइलेंट वैली, पेंच घाटी। काजीरंगा कहां पर है? काजीरंगा है गोलाघाट नौगांव, ये फोर हो जाएगा। कुद्रेमुख, कुद्रेमुख हो जाएगा चिकमंगलूर, बी का वन। साइलेंट वैली पालघाट, यहां पर देखिए थोड़ा सा माइन्यूट लेवल का, केवल स्टेट में नहीं गया है, वहां के स्थान पूछ लिया है। और पेंच घाटी ये नागपुर, ठीक है। तो ये देखिए ऐसा प्रश्न भी आपसे पूछा जाता है, तो ये सही उत्तर हो जाएगा फोर वन टू थ्री, तो ये बी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
सुमेलित करने का यह प्रश्न है। देखिए यहां पर हर तरह के प्रश्न मैंने आपके लिए सेट किए हैं। यहां पर जो ये प्रश्न है इसमें देखिए पूछा जा रहा है कि कौन सा अभ्यारण्य किस चीज के लिए जाना जाता है। एक प्रश्न हो गया कहां पर है, एक प्रश्न हो गया कि वो किस सन में स्थापित हुआ, दूसरा ये प्रश्न है कि कौन सा अभ्यारण्य किसके लिए जाना जाता है। तो देखिए काजीरंगा, काजीरंगा जो ये अभ्यारण्य है ये जाना जाता है गैंडा के लिए, तो गैंडा चार नंबर पे दिया है, ए का फोर। गिर अभ्यारण्य, गिर जो है वो शेर के लिए जाना जाता है, बी का थ्री। और सुंदरबन वाला जो है ये बाघ के लिए जाना जाता है, सी का वन। और पेरियार जाना जाता है हाथी के लिए। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया कि कौन सा किसके लिए जाना जाता है, चार तीन एक दो, चार तीन एक दो, सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पार्क है और राज्य है, दाचीगाम, पापीकोंडा, सरिस्का, बांदीपुर। दाचीगाम कहां पर है? दाचीगाम जो है ये जम्मू कश्मीर में है, ए का टू हो जाएगा। पापीकोंडा, पापीकोंडा कहां पर है? आंध्र प्रदेश में, बी का वन हो जाएगा। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों में इसका विस्तार पाया जाता है, अगर तेलंगाना भी यहां पर दे देगा तो वो भी सही रहेगा। और सरिस्का अभी पहले भी क्वेश्चन में आया था, तो सी का थ्री हो जाएगा। और बांदीपुर यहां पर जो है वो कर्नाटक में है, तो ये डी का फोर। तो केवल टू को और वन को आप चेंज कर देंगे तो टू वन थ्री फोर इसका सही उत्तर हो जाएगा। बी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। अगला प्रश्न सुमिलित करने का यह प्रश्न है, Girvan, Bharatpur bird sanctuary, Bandhavgarh sanctuary और काजीरंगा सेंक्चुरी, इसको आपको सुमेलित करना है। गिरवन कहां पर है? गिरवन तो गुजरात में है, ए का फोर। भरतपुर जो आपसे पूछा जा रहा है ये राजस्थान में है, भरतपुर बर्ड सेंचुरी, तो ये बी का वन हो जाएगा। बांधवगढ़ जो है ये मध्य प्रदेश में है, तो ये हो जाएगा सी का टू। और कांजीरंगा जो है ये असम में है, तो ये हो जाएगा डी का three. Four one two three, four one two three, B option इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। देखिए यहां पर जो क्वेश्चन ये सेट किया गया है थोड़ा सा आपसे डीप नॉलेज चाहता है कि राजस्थान में तो ये आप जानते हैं, लेकिन राजस्थान के किस जिले में है। झुंझुनू कल हमने पढ़ा था परसों वाले क्लास में कि झुंझुनू किसके लिए जाना जाता है, जरा बताइएगा। आगे से अब कुछ भी स्टार्ट होने वाली है, कहने का मतलब रोज क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। तो राजस्थान के झुंझुनू जिले में ये स्थित नहीं है, राजस्थान के झुंझुनू जिलों में स्थित नहीं है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि ये भरतपुर जिले में है। और दूसरा है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में साइबेरियन सारस सर्दियों में प्रवास करते हैं, दूसरा सही है, इसके लिए बहुत जाना जाता है, पक्षी यहाँ पर आते हैं विदेशी पक्षी, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट सेकंड को सुमेलित कीजिए, राष्ट्रीय उद्यान और राज्य, बांधवगढ़, बांदीपुर, रोहला और गिर। कुछ हैं जो बार बार आपसे पूछे जा रहे हैं, जैसे गिर, गिर गुजरात, तो डी का फोर हो जाएगा। रोहला जो है, ये रोहला कहां पर है, तो रोहला भी आप जान लीजिए, ये हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में, सी का वन। और बांदीपुर, बांदीपुर आपसे पूछा जा रहा है तो यह है कर्नाटक में, कई बार हम कर चुके हैं। और बांधवगढ़ है मध्य प्रदेश में, तो थ्री ये ये एक मिनट, ये गड़बड़ हो गया, गिर गुजरात ये टू हो जाएगा, ठीक है। तो three four one two, three four one two, A option इसका करेक्ट हो जाएगा। आप इसको बार बार लिखकर याद करिए जिससे कि आपको याद हो जाए अगर आप भूल जाते हैं। और सबसे अच्छा तरीका है इसको बार बार मैप में देखना, मैप में देखेंगे तो ये याद हो जाएगा, अपने आप देखेंगे तो ज्यादा सही रहेगा, है ना। मैं तो एक बार दिखा के हटा दूंगा तो उतना ज्यादा नहीं। नोकरेक जीवमंडल रिजर्व, यहां पर देखिए ये क्षेत्र से क्वेश्चन पूछ लिया गया, गारो पहाड़ी, क्या ये सही है? नोकरेक जीवमंडल रिजर्व गारो पहाड़ी बिल्कुल सही है। लोकटक झील मेघालय, ये गलत है क्योंकि ये मणिपुर में है। और नामदफा राष्ट्रीय उद्यान ये दिया है असम, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान क्या असम में है? ये अरुणाचल प्रदेश में, ये भी गलत है। कौन सा सही सुमेलित है पूछा जा रहा है, तो ये केवल एक हो जाएगा, ए ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था और ये कब स्थापित हुआ था, ये भी मैं आपको यहां पर बताऊंगा। लेकिन ये पहला जो राष्ट्रीय उद्यान था ये हैली national park के रूप में स्थापित हुआ था और ये है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ए ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। और कब ये स्थापित हुआ था? ये 1936 में हुआ था, ये ब्रिटिश काल में हुआ था। अब चलिए करंट अफेयर के छह प्रश्न देख लेते हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व स्वास्थ्य दिवस आयोजित किया जाता है, बिल्कुल सही है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि न्यूयॉर्क में नहीं है, ये कहां पर है? ये जिनेवा में है। और जिनेवा कहां पर है? स्विट्जरलैंड में। कहां पर? स्विट्जरलैंड में, जहां पर स्विस बैंक है। तो ये दूसरा गलत हो जाएगा, तो केवल एक सही हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर एक चीज मैं और आपको बता दूं, जो 7 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व स्वास्थ्य दिवस आज मनाया गया, इसका थीम क्या है? और इसका थीम इस बार है year of the nurse and midwife. और इस बार देखिए डॉक्टर और नर्स अपने जान की बाजी लगाकर कोरोना से लड़ रहे हैं। और यूनेस्को, ये विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, डब्ल्यू एच ओ ने पहले से ही इसको तय कर रखा था, year of the nurse and midwife. क्या इत्तेफाक है। अगला प्रश्न, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री और अन्य सांसदों के वेतन में 30% की कटौती करने को मंजूरी देते हुए एमपी लैड्स को 2 वर्ष के लिए स्थगित कर दिया। एमपी लैड्स के बारे में आप जानते हैं, सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास जो योजना होती है उसको साठ में एमपी लैड्स कहते हैं। तो ये अभी 5 अप्रैल को निर्णय लिया गया, ऐसा किया गया, 6 अप्रैल को ये किया गया है, तो ये सही है, बिल्कुल सही है। 30% की इसमें कटौती की गई। और एमपी लैड्स को उन्नीस सौ तिरानवे में पेश किया गया था, यानी कि तभी ये स्कीम आई थी, ये भी सही है, दोनों के दोनों ये सही है। कोरोना के चलते ऐसा किया गया है, कोरोना के कारण जो पैसे खर्च हो रहे हैं वो कहां से आएंगे, तो ऐसे कटौती करके इनको पूरा किया जाएगा। अगला प्रश्न, मनरेगा योजना के तहत लाभ प्राप्त करने के लिए लाभार्थी के लिए आवश्यक है कि वह, इसमें मनरेगा बहुत चर्चा में है, मनरेगा पे अभी एक पीआईएल दाखिल हुई है, मनरेगा के तहत लाभार्थियों को पैसा बैंक खाते में भेजा जा रहा है, प्रधान जी लोग अमीर हो रहे हैं लगातार। तो मनरेगा कार्ड जो जॉब कार्ड बनता है उसके लिए क्या इंपॉर्टेंट है लाभार्थी होने के लिए, ये मैंने प्रश्न सेट किया, मेरे दिमाग में आया। तो वो भारत का नागरिक हो, बिल्कुल सही है। आवेदन के समय 18 वर्ष की आयु पूरी कर ली, ये भी सही है। स्थानीय ग्राम पंचायत का होना चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी भी ग्राम पंचायत का कहीं भी हो सकता है, और वह एक कुशल श्रमिक हो। अब आप बताइए इनमें से कौन सा सही है। ये जो कुशल श्रमिक दिया है ये गलत है, वह अकुशल अनस्किल्ड वॉलंटियर होना चाहिए, ठीक है। तो ये चौथा गलत हो जाएगा। वन टू थ्री यहां पर सही हो जाएगा, सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, साइटोकाइनिन स्ट्रोम क्या है? तूफान, स्ट्रॉम माने तूफान होता है ना, तो साइटोकाइनिन स्टॉर्म क्या है? चिली के तट पर आने वाला तूफान, प्रतिरक्षा कोशिकाओं और उनमें सक्रिय यौगिकों का अति प्रवाह, भूख न लगने की बीमारी, या इनमें से कोई नहीं। बहुत संभल के प्रश्न का उत्तर आपको देना है और इसका सही उत्तर है प्रतिरक्षा कोशिकाओं और उनकी सक्रिय यौगिकों का अतिप्रवाह, overflow, over production of immune cells and their activation compounds, जिसको साइटोकाइनिन कहते हैं। साइंस में जब आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ये कोरोना के कारण इस समय चर्चा में है। साइटोकाइनिन स्टॉर्म जो है ये प्रतिरक्षा कोशिकाओं और उसके जो सक्रिय यौगिक हैं, एक्टिव जो उसके कंपाउंड्स हैं, जिसको साइटोकाइन्स कहते हैं, उसका अति उत्पादन है। जो एक जो फ्लू होता है, अक्सर जब फेफड़ों में संक्रमण होता है तो फेफड़ों में सूजन आ जाता है, ठीक है, और कठिनाई होने लगती है सांस लेने में, उस तरीके के जो विकार होते हैं, बैक्टीरियल निमोनिया जैसे होता है, तो ऐसे में रोगी क्या होता है, मर जाता है। इस कारण से ये चर्चा में है, तो इस पे एक प्रश्न बनाया गया। अगला प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आर्टेमिस चंद्रमा अन्वेषण कार्यक्रम के माध्यम से नासा वर्ष 2024 तक पहली महिला और अगले पुरुष को चंद्रमा पर भेजना चाहता है, क्या ये सही है? आर्टेमिस मिशन जो है ये चंद्रमा पर से संबंधित है, बिल्कुल सही है। और भारतीय मूल के अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री राजाचारी को नासा के आर्टेमिस मिशन हेतु चुना गया है, ये भी सही है। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहां पर सही है। डेट यहां पर सन याद रखिएगा 2024 तक ये भेजना चाह रहा है, 2024 तक ये भेज देगा। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव सहित चंद्रमा की जो सतह है उसके अन्य जगहों पर अंतरिक्ष यात्रियों को उतारने का इसमें लक्ष्य रखा गया है। और अंतिम प्रश्न है आज का, भारत में कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान निम्नलिखित में से कौन से कानून चलन में है, यानी कि किन कानूनों के तहत कार्रवाइयां की जा सकती हैं या की जा रही हैं। आईपीसी की धारा 188 सही है, आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा इक्यावन व बावन ये भी सही है, और आईपीसी की धारा 505 क्या ये सही है? ये भी सही है, इस धारा को भी लागू किया गया है, ठीक है। आईपीसी की धारा 505 भी है, तो ये 1 2 3 सभी हो जाएंगे, डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। इसमें क्या है, किन धाराओं में क्या है? हर धारा में यही कोशिश की गई है कि जो ये लॉकडाउन है इसमें क्या होता है, जैसे आईपीसी की धारा 188 है, एक लोक सेवक द्वारा जो पारित आदेश है अगर उसकी आप अवहेलना करेंगे तो आपको 6 महीने का कारावास हो जाएगा, ठीक है। महामारी रोग अधिनियम के तहत पारित उल्लंघन के आदेशों के लिए धारा 188 का प्रावधान आईपीसी में किया गया है। ऐसे आपदा प्रबंधन की जो ये धाराएं हैं, किसी भी अधिकारी या कर्मचारी या सरकार का जो भी वर्कर है वो किसी आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा किसी कार्य के निर्वहन के लिए मना नहीं कर सकता, वो बाधित है कि वो करेगा ही, ठीक है। ऐसे ही जो धारा 505 है उसके अंतर्गत क्या प्रावधान है, इसमें उन लोगों के लिए जो किसी भी चीज को प्रकाशित या प्रसारित करते हैं जिससे डर फैलता है, अलार्मिंग कंडीशन होती है कि अरे ये तो बड़ा, देखिए कितना भ्रम की स्थिति होती है। व्हाट्सएप फेसबुक वाले जो मैसेज होते हैं तो उसके लिए धारा है, ये ध्यान रखिएगा, ये सारी इसमें लागू हैं, तो आप इनसे बचे भी रहिएगा। कोरोना से बचना जरूरी है, साथ में इन चीजों से भी बचे रहना जरूरी है कि धाराएं आप पे ना लग जाए। ये आपको कैसा लगा आज का Daily 30 प्रोग्राम, आप इसको जरूर बताएं। जो मैंने प्रश्न पूछे हैं उसके उत्तर दें। लाइक घटने मत दीजिएगा, शेयर करिए इसको, इस कार्यक्रम को पॉपुलर बनाइए। ये आपकी फैमिली का प्रोग्राम है, IAS Prep फैमिली का प्रोग्राम है। अगर आप इसको सही से पॉपुलर बनाएंगे, अच्छे से ये चलता रहेगा, तो आपकी तैयारी आसान करने के लिए और भी कार्यक्रम हम लेकर आएंगे। इसका पीडीएफ आपको कल मिल जाएगा। कल यानी 6 अप्रैल का जो पीडीएफ है वो आज अभी वेबसाइट पे और टेलीग्राम पे अपलोड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, या आप सर्च करिए IAS Prep ऑफिशियल बिना स्पेस के, आपको मिल जाएगा टेलीग्राम। फेसबुक का जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी हम लिंक दे देते हैं, वहां से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, यानी कि टेलीग्राम से, यानी कि फेसबुक से। और हमारी वेबसाइट है www.uppsctarget.com, उसके डाउनलोड सेगमेंट में ये सारी चीजें आपको मिल जाती हैं। Thank you, thank you.